एक्ट्रिस कंगना रनौत को फिल्म इमर्जंसी के रिलीस से पहले ही जान से मारने की धंकी मिली है उन्होंने एक वीडियो शेयर करते हुए अब पुलिस से मदद मागी है कंगना रनौत किसान आंदोलन पर अपने बयान के चलते पहले ही मुश्किलों से घिरी थी अब उनकी आने वाली फिल्म इमर्जंसी ने उनकी मुश्किले और भी बढ़ा दी है फिल्म इमर्जंसी 6 सितंबर को सिनमा घरों में दस्तक देगी जो भारत की पूर्व प्रधार मंत्री इंदरा गांधी के जीवन पर बनी है जिनके अंगर अक्षकों ने ही उनकी हत्या कर दी थी फिल्म में कंगना रनौत इंदरा गांधी के रोल में है लेकिन कंगना रनौत को फिल्म इमर्जनसी की रिलीस से पहले जान से मारने की धंकी मिली है एक्टरस में एक वीडियो शेयर करते हुए पुलिस से अब मदद मांगी है वीडियो में कुछ लोग उनके खिलाफ बुरा भला कहते नजर आ रहे हैं वीडियो को देखकर एक्टरस के फैंस उनकी सुरक्षा को लेकर अब चिंता कर रहे हैं कंगना रनौत ने प्लैटफॉर्म एक्स पर वीडियो शेयर किया है जिसमें एक शक्स इमर्जनसी रिलीस ना करने की धंकी दे रहा है वो कहता नजर आ रहा है कि अगर ये फिल्म रिलीस करते हो तो सरदार आपको चपल मारेंगे लाफा तो आपने खा लिया मुझे भारती होने पर गर्व है अगर मैं आपको अपने देश और महराश में कहीं भी देख लेता हूँ तो मैं कह रहा हूँ सिर्फ सिख ही नहीं मराथी मेरे सभी हिंदू इसाई और मुस्लिम भाई आपको चपलों से स्वागत करेंगे वीडियो में दिख रहा दूसरा शक्स कहता है कि इतिहास बदला नहीं जा सकता अगर फिल्म में सिख को आतंकवादी की तरह दिखाया गया तो फिर याद रखना कि जिसकी फिल्म कर रही हो उसका क्या सीन हुआ था याद रखना कि सत्वंत सिंग और बेंत सिंग कौन थे जो हमें उंगली करता है वो उंगली ही चटका देते हैं अगर हम सर कटवा सकते हैं तो सर कार्ड भी सकते हैं एक्टरस ने वीडियो के साथ हमाचर प्रदेश, महराश और पंजाब पुलिस को भी टैग किया है वीडियो देख एक्टरस के फैंस उनकी सुरक्षा को लेकर चिंता कर रहे हैं वो सवाल कर रहे हैं कि क्या भारत की आइरन लेडी की कहानी बताना गलत है जिसे भारत की सबसे मजबूत धानमंत्री कहा जाता है आपको बता दे कंगना रनौत ने जो वीडियो शेयर किया है वो कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वीडियो में सिखों के साथ एक्टर एजाज खान बैठे लिख रहे हैं वीडियो देखने के बाद तमाम लोग कंगना रनौत की सुरक्षा को लेकर चिंता जता रहे हैं एक्टरस के फैंस उन्हें अपनी सिक्यूर्टी बढ़ाने की सलाह दे रहे हैं एक यूजर ने लिखा है हमारे देश में क्या हो रहा है भारत का तिहास दिखाने की वज़़स से लोग खुले आम बीजेपी सांसत और बॉलिवुड एक्टरस को धमका रहे हैं यहां आपको ये भी बता दे कि कुछ वक्त पहले किसान अंदोलन पर कंगना ने एक बयान दिया था जिससे विवात खड़ा हो गया था हलाकि किसान अंदोलन पर कंगना के बयान से बीजेपी ने किनारा कर लिया था कंगना ने कहा था कि अगर सरकार किसान आंदोलन के खिलाफ कड़ा कड़ा कदम नहीं उठाती तो देश में बंगलादेश जैसी स्थती पैदा हो जाईगी जहां एक और कंगना रनौत किसान आंदोलन पर अपने बयान के चलते घीरी हुई है वहीं दूसरी और उन्हें कुछ लोग जान से मारने की धंकी दे रहे हैं वो उन्हें फिल्म इमर्जंसी रिलीज ना करने की सलाह दे रहे हैं एक्रस ने तो वीडियो शेयर कर पोलिस से मदद मागी है लेकिन इस टॉपिक पर आपकी क्या राए हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए जुड़े रहे हैं न्यूज एडिन इंडिया उरिजिनल्स के साथ